Hello good morning welcome to the coaching Abhishek coaching services. आइए हम लोग पढ़ते हैं इस चैप्टर में प्रतिशत परसेंटेज चैप्टर और इस चैप्टर को हम इस चैनल पे लगभग पाँच बार पहले पढ़ा चुके हैं। हम 2017 से video बनाना स्टार्ट किए जनवरी से, और उस टाइम से अब तक लगभग पाँच बार इसको बना चुके हैं और ये छठी बार लगभग में हो रही है। तो इस video की क्वालिटी थोड़ी सी बेहतर होगी पहले वाले की अपेक्षा में। तो आइए इस video को एक बार फिर से एंजॉय करते हैं और हमारी एक्सपीरियंस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, तो हम आपको एक कुछ नया तरीका से भी हम आपको पढ़ाएंगे, लेकिन बस तरीका हमारा बस वही है, हमारा जो मेन पॉइंट है बस वही कि एक ही लाइन में किसी भी क्वेश्चन को बना देना। तो आइए हम परसेंटेज के इस सफ़र को शुरू करते हैं। हम स्टार्टिंग में थोड़ा सा बस इसके बारे में इंट्रोडक्शन। तो सबसे पहले क्या है, प्रतिशत के चैप्टर को पूरा बनाने के लिए, प्रतिशत के चैप्टर को पूरा बनाने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ प्रतिशत का परिभाषा जान लेना होगा और प्रतिशत का परिभाषा जान लेना ही काफ़ी होगा इस चैप्टर को बनाने के लिए। और प्रतिशत के परिभाषा में से ही प्रतिशत का फॉर्मूला निकल के आ जाएगी प्रतिशत को बनाने के लिए। और प्रतिशत का फॉर्मूला क्या है वो आपको पता होगी, यानी कि प्रतिशत का जो सिंबल होता है ना, इसके बदला में आप एक बट्टा एक सौ लिखेंगे। यही प्रतिशत का बिल्कुल मूल पॉइंट है, बिल्कुल फंडामेंटल चीज़ है और इसी, इसी को हम यूज करके पूरा परसेंटेज बना सकते हैं, ज़्यादा कुछ आपको दिक्कत नहीं होगी। इसकी डेफिनेशन देखिए, यानी कि परिभाषा। इसके देखिए डेफिनेशन यानी परिभाषा, किसी संख्या को 100 के साथ जब तुलना किया जाता है, किसी संख्या को 100 के साथ जब तुलना किया जाता है, मतलब वह संख्या 100 से कितना गुना है, इस प्रक्रिया के बाद उस संख्या को प्रतिशत के रूप में लिखा जाता है। जैसे मान लीजिए वह संख्या x है तो 100 के साथ तुलना करने के बाद उसे x प्रतिशत लिखा जाता है। यानी अगर कोई संख्या x है, इसको हम अगर x को 100 के साथ तुलना करते हैं, जैसे कि आप लोग जब हम आप लोग जब पढ़ाई करते होंगे नाइन टेंथ फाइव सिक्स में, तो उस टाइम क्या होता है, अगर आप मान लेते हैं कि आपको जो नंबर आया वो सेवेंटी फाइव नंबर आप अटैम्प्ट करते हैं, यानी सेवेंटी फाइव नंबर आप लाते हैं अब एक सौ नंबर में से, तो आपको टीचर जी जो है इस तरह से आपको नंबर मिलता है। तो वही चीज़ जो है ये पचहत्तर बट्टा एक सौ, इसका मतलब क्या हो जाता है, इसका मतलब हो जाता है पचहत्तर प्रतिशत, यानी ये प्रतिशत का सिंबल है। तो इस तरह से यानी कि पचहत्तर प्रतिशत आपने नंबर लाया। यह प्रतिशत क्या है, प्रतिशत, प्रति मतलब होता है उल्टा, शत मतलब एक सौ, यानी कि हंड्रेड का उल्टा। पचहत्तर जो है एक सौ में से पचहत्तर, यानी कि पचहत्तर का तुलना हो रहा है एक सौ के साथ, यानी किसी संख्या को जब हम एक सौ के साथ तुलना कर देते हैं, कंपेयर कर देते हैं, कंपेयर विथ हंड्रेड एनी नंबर्स, तो वो जो उसको जो लिखा जाता है तो वो ही कहलाता है प्रतिशत, यानी कि परसेंटेज। तो वहीं पर x के साथ अगर किसी एक सौ के साथ तुलना करेंगे तो इसको x बट्टा हंड्रेड यानी कि x प्रतिशत इस रूप में हम लिख सकते हैं। बाद बाकी चीज़ें हम लोग सीखेंगे क्वेश्चन में और ज़्यादा कुछ में है नहीं। इसका देखिए फॉर्मूला क्या होगा, आपको प्रतिशत के चैप्टर में ज़्यादा फॉर्मूला याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो लाइन है, यहाँ ये चीज़ जो है ये हमारे master notes में से लिखा, मतलब यहाँ पे हम इसको टाइप किए हैं, तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको। सिर्फ और सिर्फ प्रतिशत के प्रतीक या सिंबल जो होता है, प्रतिशत का जो ये जो सिंबल है, ये जो प्रतिशत का जो सिंबल है, इसका मतलब जान लेना ही काफ़ी होगा। इस प्रतिशत के सिंबल का क्या मतलब होता है, इस प्रतिशत के सिंबल का मतलब होता है एक बट्टा एक सौ। इस video को बस जस्ट आखिर में हम आप लोगों से चार पांच सवाल पूछेंगे और आपको उसका आंसर जो है एक कमेंट बॉक्स में देना है। तो आप लोग बिल्कुल ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को, और आप लोग अगर अच्छा जवाब दीजिएगा तो हम आपको प्राइज़ भी देंगे। तो देखिए काफ़ी है प्रतिशत के सिंबल, प्रतिशत का मतलब होता है एक बट्टा एक सौ। जहाँ भी आपको प्रतिशत दिखाई दे उसके जगह पर एक बट्टा एक सौ लिख सकते हैं, साथ ही एक बट्टा एक सौ को प्रतिशत से दर्शा सकते हैं। कहीं पर भी आपको देखिए, कहीं पे भी, कहीं पे भी एक बट्टा एक सौ और कहीं पे भी लिखा हुआ है तो आप इसके जगह पे, इसके जगह पे आप प्रतिशत का सिंबल डाल सकते हैं। यानी कि प्रतिशत का जो सिंबल होता है ना, इसका मतलब ही होता है एक बट्टा एक सौ, यानी कि हंड्रेड से इसको भाग दे दीजिए, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। यानी प्रतिशत बराबर एक बट्टा एक सौ, एक बट्टा एक सौ बराबर प्रतिशत। याद हो गया बिल्कुल आपको। इस video के जस्ट लास्ट में जब आपको सवाल पूछेंगे, हो सकता है हम ये सवाल पूछ दें, इसलिए आप लोग इसको बिल्कुल ध्यान से देखिए। और जो स्टूडेंट ज़्यादा जवाब देगा, हम किसी भी क्षेत्र से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैथ से भी पूछ सकते हैं या फिर करंट अफेयर से भी पूछ सकते हैं या फिर साइंस वगैरह ये सबसे भी पूछ सकते हैं। एक स्टूडेंट हमको सजेशन दिए थे कि आप सर लास्ट में कुछ क्वेश्चन दीजिए ताकि हम लोग का भी video में बना रहे, तो मुझे उनका सजेशन काफ़ी अच्छा लगा और मैं इसी video के साथ उसका शुरुआत करने वाला हूँ। तो मैं आप लोगों से बीच में जो भी क्वेश्चन मैं बताऊँगा यहाँ पे, तो मैं आप लोगों से लास्ट में बिल्कुल पूछूंगा, तो आप लोग बिल्कुल ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को। और जो भी स्टूडेंट अच्छा जवाब देगा हमें कमेंट में, उसको हम कुछ प्राइज़ देंगे। और प्राइस में हम रुपया पैसा दे सकते हैं या फिर उसको नोट्स दे सकते हैं, किताब दे सकते हैं, उसकी जो फरमाइश होगी हम वो चीज़ देंगे उसको। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। और इसका दूसरा पेज में जो है क्या है कि मैथ के प्रश्न को बनाते समय आप लोग को अब हम क्या दें, लैंग्वेज। लैंग्वेज का मतलब क्या होता है, भाषा। लैंग्वेज यानी कि भाषा। भाषा आपको पूरा मैथ के लिए यही सीखना है। मैथ के प्रश्न को बनाते समय, मैथ के प्रश्न को जो बनाते समय 50% योगदान जो होता है वो होता है भाषा का। आप अगर क्वेश्चन को पढ़े और क्वेश्चन को आप समझ रहे हैं कि क्या वहाँ पे पूछ रहा है और क्या हमको बताना है, यही भाषा होती है। इसमें दो चीज़ आपको पता करने होते हैं, एक तो क्या है कि क्वेश्चन के अंदर में क्या पूछ रहा है और क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है कि आखिर ये चीज़ दिया हुआ है और ये चीज़ हमसे पूछ रहा है, इसी को बोलते हैं भाषा। तो अगर आपको भाषा पे हंड्रेड परसेंट कमांड है तो सोचिए कि मैथ का सारे चैप्टर का पचास परसेंट आपने ऐसे ही सॉल्व कर लिया।
तो यानी कि भाषा में आपको पचास परसेंट का योगदान मिलेगा। मैथ की भाषा को अच्छी तरह से पकड़ होना जरूरी है। किसी भी क्वेश्चन में भाषा को दो तरह से समझना होता है। पहला, प्रश्न में क्या सब दिया हुआ है और दूसरा, प्रश्न में क्या कुछ पूछ रहा है। बस यही दो चीज़ों को अच्छी तरह से समझना जरूरी होता है। मैथ की भाषा पर पकड़ बनाने के लिए एक ही क्वेश्चन को तथा एक ही चैप्टर को अनेकों मतलब अनेकों बार समझ समझ के अभ्यास करना चाहिए। यहाँ पे आपको हम एक टिप्स दे रहे हैं कि जो भी क्वेश्चन को आप बना रहे हैं, आपको अगर भाषा पे पकड़ करना है तो उस क्वेश्चन को रिपीट करके बनाइए। अगर आपने चैप्टर को फिनिश कर लिया तो उस चैप्टर को रिपीट करके आप डेली उसको अभ्यास करिए। इसको मैं आपको बताऊंगा तरीका कि क्या किस तरीके से किसी स्टूडेंट का मैथमेटिक्स जीरो से बिल्कुल प्रो लेवल हो जाती है, वो भी एक महीने के अंदर। ऐसा मैंने काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट के साथ किया है, तभी तो हमारे पास हज़ारों स्टूडेंट का रिजल्ट आया है। ये बात है। ऐसा करते रहने पर एक समय ऐसा आएगा आपको आने वाले सभी चैप्टर के भाषा खुद ब खुद समझ में आ जाएगी। अभी हम आपको स्टार्टिंग में जो सब चैप्टर पढ़ा रहे हैं, परसेंटेज लॉस एंड प्रॉफिट, यही दो चैप्टर आपको भाषा को अच्छी तरह से पकड़ बनानी है। फिर आप पूरा का पूरा पूरा का पूरा मैथमेटिक्स बनाने के लिए आपको भाषा के लिए थोड़ा सा भी सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप देखिएगा मैथ का क्वेश्चन बहुत आसान बन जाएगा आपके लिए और आप एग्जाम को बिल्कुल पास भी कर पाएंगे, कोई भी एग्जाम हो चाहे। चलिए ठीक है, हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, अब है क्या कैलकुलेशन। आप लोगों ने गणना करना तो सीखा ही होगा। गणना मतलब क्या, जोड़ घटाव गुना भाग, यही सब क्रिया करनी पड़ती है पूरा मैथ में। तो हमारे master notes के अनुसार क्या है यहाँ पे दिया हुआ है, मैथ के क्वेश्चन को आंसर तक पहुंचाने के लिए बीच में कैलकुलेशन करनी पड़ती है। देखिए क्या होता है, ये है आपका क्वेश्चन। क्वेश्चन को हम लोग इक्वेशन में कन्वर्ट करते हैं और इक्वेशन को हमको आंसर में कन्वर्ट करना पड़ता है। यही तीन स्टेप में क्वेश्चन है। क्वेश्चन को आपको इक्वेशन यानी कि इक्वेशन यानी कि समीकरण बोले तो उसका ट्रिक्स या फिर बोले तो उसका फॉर्मूला, उसमें इसको बैठाना पड़ता है और उसको सॉल्व करके उसको क्या होता है, सॉल्व किया जाता है। यानी कि सॉल्व बोले तो इसको कैलकुलेशन करके हम इसको आंसर तक पहुंचाते हैं। तो यानी कि इक्वेशन के बाद जो आंसर के इक्वेशन के बाद आंसर यानी कि फॉर्मूला पे क्वेश्चन के डेटा को पुट करने के बाद आंसर तक पहुंचाने के बीच में जो काम किया जाता है उसको बोलते हैं हम लोग कैलकुलेशन। जैसे कि 100 को 5 से सात गुना करना है तो 100 गुना 5 हमको लिखना पड़ेगा, वो क्या है कैलकुलेशन। कैलकुलेशन आप लोगों का दो तरीके से होता है। एक होता है आपको माइंडली यानी कि मुँह जबानी, आप अपने दिमाग के अंदर में ही कर लीजिएगा गुना कि 625 को 25 से गुना करेंगे तो कितना होगा, तो हम आपको मुँह जबानी गुना करके बताएं, पच्चीस पच्चे एक सौ पच्चीस का पाँच हासिल बारह, पच्चीस दूना पचास बासठ यानी कि दो, और पच्चीस छः का डेढ़ सौ, डेढ़ सौ और छः यानी कि एक पाँच छः दो पाँच, एक पाँच छः दो पाँच।
इतना हम निकाले। ये सब हम कैसे निकाले, माइंडली निकाले, 625 को 25 से गुना किए तो। तो यही सब चीज़ें आपको कैलकुलेशन आपको माइंडली भी कर सकते हैं या फिर आप इसको लिख करके गुना कर करेंगे। अगर आप माइंडली करेंगे तो आपको समय बचेगा और आप बहुत ज़्यादा क्वेश्चन को बना सकते हैं। अगर आपको लिख करके आदत है करने की तो आपका टाइम ज़्यादा लगेगा। तो ये सब चीज़ें हैं। तो चलिए देखिए क्वेश्चन में एक अब क्या है, दरअसल कैलकुलेशन प्रश्न का नहीं समी, अब देखिए कैलकुलेशन जो आप करते हैं वो आप क्वेश्चन का नहीं करते हैं, क्वेश्चन का कैलकुलेशन नहीं होता है। क्वेश्चन के क्वेश्चन को फार्मूला के रूप में लिखते हैं या फिर ट्रिक के रूप में लिखते हैं। उस फार्मूला या फिर ट्रिक जो इक्वेशन के रूप में आ जाती है। इक्वेशन मतलब क्या होती है, जैसे देखिए ए प्लस बी कोई संख्या है और बीच में बराबर का सिंबल डाल दिए, सी माइनस डी डाल दिए, तो यहाँ पे क्या होती है, किसी भी संख्याओं के संख्या संख्या समूह के बीच में अगर हम लोग बराबर का जो सिंबल है इक्वल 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 बराबर का जो सिंबल है इसको अगर कहीं पे भी डाल दे, जैसे अभिषेक बराबर राहुल कर दे, तो बीच में जो आता है आपका बराबर का जो सिंबल वो क्या होगा, वही उसको इक्वेशन बनाती है और उसी को हमको आगे कैलकुलेशन करके आंसर तक पहुंचानी होती है। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है abhishek sir के master notes के द्वारा कि दरअसल कैलकुलेशन प्रश्न का नहीं समीकरण का की जाती है। यह एक थ्योरम की तरह आप लोग याद कर लीजिए। क्वेश्चन को इक्वेशन में कन्वर्ट करने पर कन्वर्ट करके उसे माइंडली सॉल्व करने की कोशिश की जानी चाहिए। हो सकता है आप 100% आप माइंडली कैलकुलेशन कर नहीं कर सकते, लेकिन थोड़ा बहुत आपको को, कोशिश करना चाहिए कि आप माइंडली कैलकुलेट कर पाएँ। समीकरण का मतलब दो चर तथा अचर संख्याओं के समूहों के बीच में बराबर चिन्ह, बराबर चिन्ह मतलब इस तरह का चिन्ह का आ जाना समीकरण का निर्माण करता है। हमें बस प्रश्न को समीकरण में और समीकरण को आंसर में कन्वर्ट करना होता है। यही पूरा प्रक्रिया है क्वेश्चन बनाने का। इसी को मैथ के क्वेश्चन को हल करना कहते हैं। मैथ में जितनी आप कैलकुलेशन करते हैं आपकी कैलकुलेशन करने की स्पीड उतनी ही ज़्यादा बढ़ जाती है, इसलिए आगे के चैप्टर को बनाने से ज़्यादा पीछे के चैप्टर को रिवाइज करना ज़्यादा ज़रूरी होता है और ज़्यादा फायदेमंद होता है। जैसे मान लीजिए अभी आपको परसेंटेज पढ़ा रहे हैं, इसके बाद आपको पढ़ाएंगे लॉस एंड प्रॉफिट, तो लॉस एंड प्रॉफिट जैसे ख़त्म होगा उसके बाद हम लोग जाएंगे डिस्काउंट पे, लेकिन डिस्काउंट पे जाने से पहले आपको परसेंटेज लॉस एंड प्रॉफिट को बनाना चाहिए। उसके बाद हम डिस्काउंट सीख जाएंगे, डिस्काउंट के बाद जाएंगे हम लोग पार्टनरशिप पे, लेकिन पार्टनरशिप बनाने से पहले एक बार फिर से percentage loss and profit discount को बनाने के बाद हम लोग पार्टनरशिप सीखेंगे। पार्टनरशिप सीखने के बाद हम लोग जाएंगे सिंपल इंटरेस्ट पे, और उसको बनाने से पहले इस चारों चैप्टर को फिर से रिपीट करेंगे, यानी कि जितने चैप्टर हम आगे बढ़ेंगे उतना ही बार हम पीछे के चैप्टर को रिवाइज करेंगे। ये है आपका मैथ सीखने का बिल्कुल सही तरीका। मैं आपको एक छोटा सा कहानी सुनाता हूँ गौरी शंकर नाम के एक स्टूडेंट की, जो हमारे हॉस्टल में आया था पढ़ने के लिए। उन्होंने क्या बोला था कि हमने मैट्रिक किसी तरह से पास किया है, मुझे मैथ में बिल्कुल भी कुछ भी नहीं आता है, मैं होटल में काम करके मैंने आईटीआई किया है, जब मैं आईटीआई किया हूँ तो मेरा सपना है लोको पायलट बनने का और मैं बनूंगा, लेकिन आपके मदद से, आप हमें सिखाइए कितना। तो उस टाइम हमारा coaching था और हमारा हॉस्टल था। मैंने उसको अपने हॉस्टल में मतलब कि उसको एक बेड दिया, वो हमारे हॉस्टल को ज्वाइन किया, मतलब पैसा देके ऐसे नहीं। तो उसके बाद क्या होता कि वो स्टूडेंट जो मतलब पढ़ना शुरू किया, मैंने उसको पढ़ाया परसेंटेज चैप्टर, क्योंकि मुझे पता है कि किसी भी स्टूडेंट को अगर उसका जीरो है ना, उसको परसेंटेज चैप्टर अगर हम पढ़ा देंगे तो उसका पूरा मैथ पे पकड़ बिल्कुल बन जाएगा। फिर उसके बाद क्या होता, उस उसके जस्ट पंद्रह से बीस दिन के बाद वो स्टूडेंट जो था वो परसेंटेज चैप्टर पे ही था। तो मैं उसको काफ़ी गौर कर रहा था कि यार कि ये डेली परसेंटेज ही बना रहा है, ऐसा क्यों? क्योंकि मैंने इसको बोल रहा कि जब तक ये चैप्टर ख़त्म नहीं होगा, तुमको हंड्रेड परसेंट याद नहीं हो जाए, तब तक दूसरा चैप्टर में एंटर मारना ही नहीं है। तो हम दूसरे स्टूडेंट को पूछ रहे थे कि आप लोगों ने इस परसेंटेज चैप्टर को बनाने के लिए मतलब कितना मेहनत करते हैं। तो मैंने उस स्टूडेंट से भी पूछा, गौरी शंकर से, कि आपने इस क्वेश्चन, इस चैप्टर को, परसेंटेज चैप्टर, क्योंकि मैं उसको देखा काफ़ी रिपीट किया था कि आपने कितने सारे कॉपी इसमें बर्बाद किया है, कितने सारे कॉपी पे आपने नोटबुक पे इस चैप्टर को बनाया है, रिवाइज किया है। तो उन्होंने बोला कि कॉपी की गिनती मत करिए सर, कॉपी की गिनती मत करिए सर, मैंने इतने सारे कलम को ख़त्म किया है। तो सोचिए उस स्टूडेंट ने कितना सारा उसमें मेहनत किया था। और उसके बाद दो से तीन महीने के बाद जब उसकी पढ़ाई कंप्लीट हुई तो हमारे हॉस्टल के जितने भी स्टूडेंट के पास मैथ का कोई भी डाउट होता था, वो हमसे पूछने के बाद वो उसी स्टूडेंट से पूछता था जा कर के। तो इस तरह से हमारी ट्रेनिंग होती थी, बिल्कुल फ्रेंडली फ्रेंडली रूप से हम उसको सिखाते हैं। हमारे टिप्स एंड ट्रिक्स को जो भी स्टूडेंट फॉलो किया है आज तक वो नौकरी बिल्कुल पाया और वो स्टूडेंट लोको पायलट एग्जाम को पास किया था। तो यही सब बात है, आप भी बस बिल्कुल फॉलो करिए। आप उतने दूर है तो क्या हुआ, हम आपके साथ यूट्यूब पे हैं, हमारे master notes को लेकर पढ़िए, बिल्कुल आपका हो जाएगा कंप्लीट। तो यही सब चीज़ें हैं। तो यानी कि आपको क्या करना है, आपको आगे के चैप्टर बनाने से बेहतर है आप पीछे के चैप्टर को रिवाइज करिए, फिर हम आगे बढ़ें। यही तरीका आप सभी सब्जेक्ट में अपनाइए, हम आपको सभी सब्जेक्ट को पढ़ाने वाले हैं। तो चलिए ये रही, चलिए हम आगे बढ़ते हैं और आगे देखिए मैथ। अब हम आपको टिप्स दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं, यानी कि परसेंटेज चैप्टर के लिए बिल्कुल बेसिक थ्योरी जो है वो देखिए। मैथ के किसी भी प्रश्न को सॉल्व करने से पहले प्रश्न को अच्छी तरह से पहले यह समझ लें कि क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है और क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन को आप डायरेक्टली आप सॉल्व करना मत शुरू करिए, आप पहले ये क्वेश्चन के पढ़ के देख लीजिए कि क्वेश्चन के अंदर में क्या दिया हुआ है, क्या डेटा इनपुट के रूप में आ रहा है और हमको आउटपुट के रूप में क्या पूछ रहा है, क्या डेटा आ रहा है, क्या दिया हुआ है और क्या हमसे पूछ रहा है, इस बात को जानना बेहद ज़रूरी है। उसके बाद क्वेश्चन में आपको सिर्फ और सिर्फ भाषा का ध्यान दे करके एक समीकरण बनाना है। अब वो क्या करना, भाषा का ध्यान दे करके एक समीकरण बनाना है। ये सिर्फ परसेंटेज चैप्टर के लिए नहीं है, जितने भी चैप्टर है सभी चैप्टर के लिए। बस क्या भाषा का ध्यान देकर समीकरण बनानी है। इससे क्या हो गया, आपको हजारों की संख्या में जो ट्रिक्स है वो आपको याद करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको क्या, आपका फोकस कहाँ पे, क्वेश्चन पे। क्वेश्चन का भाषा जैसे भी दिया है उस भाषा को हम लोग इक्वेशन में कन्वर्ट कर लेंगे। कैसे? बेसिक थ्योरी की मदद से। जैसे परसेंटेज है, परसेंट के सिंबल को मतलब बस आपको समय एक बटा एक सौ, जहाँ भी परसेंट का सिंबल का जरूरत पड़ेगा हम एक बटा एक सौ डाल करके भाषा को इक्वेशन बना लेंगे और इस इक्वेशन को माइंडली कोशिश करेंगे सॉल्व करने का, आंसर तक पहुँचा देंगे। यही तरीका रहेगा सभी चैप्टर में। आगे आप पढ़ते रहिए, आपको बहुत मजा आने वाला है। देखिए अब क्या है, क्वेश्चन में जो पूछा जाएगा, क्वेश्चन में जो पूछा जाएगा उसे आप एक्स मान लीजिए। क्वेश्चन में जो पूछा जाएगा उसे आप एक्स मान लीजिए। ऐसा सोचिए कि इस प्रश्न का जो आंसर है वो है एक्स। अब क्या है, क्वेश्चन में जो है कुछ ना कुछ तो पूछे ना, बोले कितना किलोमीटर दूरी तय किया तो हम मान ले कि एक्स किलोमीटर दूरी तय किया। बोले कितना रुपया हुआ तो हम मान लेते हैं एक्स रुपया हुआ। बोले कितना परसेंट है तो एक्स परसेंट है। हम आंसर को क्या मान लेते हैं, एक्स है। आंसर क्या है, एक्स है। हम उसी एक्स का वैल्यू निकाल लेंगे। इक्वेशन बनाने में बहुत सुविधा होगी। जब हम लोग क्वेश्चन पर जस्ट हम आ रहे हैं तो आपको हम एक्स मान के बताएंगे कैसे आपको वो मदद करेगा। इक्वेशन समीकरण आसानी बन जाएगी और आंसर बताने में सुविधा होगी। कोई भी हो, अब देखिए जो सबसे ज़्यादा चोरी ई बराबर एम सी स्क्वायर पता है आपको किसने दिया था? ई बराबर एम सी स्क्वायर, ई बराबर एम सी स्क्वायर किसने दिया था? आइंस्टीन ने दिया था, जर्मनी के वैज्ञानिक थे वो। और इसी सिद्धांत पे परमाणु बम काम करती है जो हिरोशिमा और नागासाकी को तबाह कर दिया था। तो देखिए कोई भी हो कुछ भी हो अपने आप में होती है हंड्रेड परसेंट। जिस तरह से आइंस्टीन ने ई बराबर एम सी स्क्वायर दिया है उस तरह से मैं आइंस्टीन नहीं हूँ, लेकिन छोटा मोटा आइंस्टीन मान सकते हैं आप मुझे, क्योंकि किसी का प्रॉब्लम आप इसमें पूरा का पूरा परसेंटेज चैप्टर जो है इसी पे बेस्ड है। कोई भी हो कुछ भी हो अपने आप में होती है हंड्रेड परसेंट। परसेंटेज के जितने भी क्वेश्चन को हम बनाएंगे सब जगह पे इस परिभाषा का हम लोग यूज करेंगे और इस परिभाषा का यूज करने के बाद क्वेश्चन बहुत आसानी से बन जाएगी। तो आप लोग बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। दस परसेंट ज़्यादा का मतलब क्या होता है, दस परसेंट ज़्यादा। अब देखिए परसेंटेज में क्या होता है, दस परसेंट आप लोग याद रख लीजिए, दस परसेंट ज़्यादा। अब देखिए क्या मैंने आपको क्या बोला, कोई भी हो कुछ भी हो अपने आप में होती है हंड्रेड परसेंट। तो ये क्या है, हंड्रेड परसेंट। अब देखिए अब क्या है, दस परसेंट ज़्यादा का मतलब एक सौ दस परसेंट। दस परसेंट ज़्यादा का मतलब क्या, कोई भी हो कुछ भी हो अपने आप में तो पहले है हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट तो है ही, हंड्रेड रुपीज़ मेरे पास है, और दस परसेंट ज़्यादा बोल दिए मतलब एक्स्ट्रा, तो हंड्रेड में दस एक्स्ट्रा बढ़ा दीजिए यानी कि एक सौ दस परसेंट हो जाएगी। और उसके बाद और एक्स परसेंट ज़्यादा का मतलब हंड्रेड प्लस एक्स परसेंट होगी। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग का डायरेक्ट यहाँ पे क्वेश्चन आ गया, तो बस बेसिक थ्योरी बस यही रहा। अब देखिए इस क्वेश्चन को देखिए कैसे सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में क्या दिया है कि वाट का आठ पूर्णांक एक बट्टा दो, आठ पूर्णांक एक बट्टा दो प्रतिशत बराबर क्या होगा, यानी कि वाट अब देखिए व्हाट को हम क्या मान लेते हैं, एक्स। क्या बोला, एक्स का, एक्स का मतलब गुना करना, एक्स का आठ पूर्णांक एक बटा दो। अब देखिए आठ पूर्णांक एक बटा दो इस तरह से लिखा जाता है। इसको सॉल्व करने, इसको बट्टा में कैसे ला सकते हैं, आठ को तीन से गुना करके एक को जोड़ दीजिए, आठ तरीक चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस अब बट्टा में जितना रहेगा उतना आपको लिखना पड़ेगा, पच्चीस बट्टा तीन आ गया। अब ये जो देखिए पच्चीस बट्टा तीन जो है ये कैसे आता है, देखिए आठ पूर्णांक एक बट्टा तीन जो है ये किसका शॉर्टकट है, आठ प्लस एक बट्टा तीन, इसको इस रूप में भी लिख सकते हैं। तो अब देखिए इसको जोड़ करके बना सकते हैं ना, आठ तरीक चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस बट्टा तीन ऐसा आएगा ना, यानी कि ये जो है इसके बराबर है। फिर इसको हम इस रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये इसका बेसिक थ्योरी है, जितने भी क्वेश्चन है सब में इसका यूज होगा, इसलिए हम पहली बार बता दिए, आप हमेशा ध्यान रखिएगा इसका कि कैसे पूर्णांक को तोड़ा जाता है। एक्स गुना आठ दूना कितना था यार, तीन नहीं था एक्चुअली, वो दो है, तो आठ दूना सोलह एक सत्रह बट्टा सत्रह बट्टा दो प्रतिशत बराबर एक सौ पचास। चलिए इतना है। हमने आपको क्या सिखाया कि प्रतिशत का मतलब जो है, ये जो प्रतिशत है इसका मतलब आपको एक सौ मान लेना है, यानी कि जहाँ भी आपको प्रतिशत का सिंबल दिखे उसके जगह पे आपको एक बट्टा एक सौ लिख देना है। हम बस वही करेंगे। तो x गुना सत्रह बट्टा दो गुना, यहाँ पे देखिए परसेंट का सिंबल है, इसकी जगह पे हम लोग एक बट्टा एक सौ लिखेंगे, अब बराबर में एक सौ पचास ये लिख दिए। अब इसको आप लोग सॉल्व कर दिए। सॉल्विंग आप इसका माइंडली कर सकते हैं या फिर आप इसको माइंडली सॉल्व कर सकते हैं। वहाँ पे शायद तीन था, वहाँ पे तीन ही है, यहाँ पे तीन है शायद। तो देखिए कितना आएगा, आठ त्रिक चौबीस एक पच्चीस बट्टा तीन आएगा। देखिए हमको याद है क्वेश्चन, पच्चीस बट्टा तीन है यहाँ पे। तो देखिए तो ये आ गया पच्चीस चौका एक सौ, चार तिया बारह, उसको गुना कर दिए तो x बराबर एक सौ पचास गुने बारह। इसको आप माइंडली गुना करिए, जीरो बारह पंचे साठ, बारह कम बारह छः अट्ठारह, यानी कि आपका अट्ठारह सौ आंसर होगा इस क्वेश्चन का। चलिए ठीक है, तो अब हम इसको क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं, देखिए कैसे बनाते हैं। अगला क्वेश्चन जो कुछ इस तरह से है, व्हाट का, व्हाट का सोलह पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत बराबर डेढ़ सौ है। व्हाट का मतलब एक्स का मतलब गुना सोलह पूर्णांक दो बटा तीन, सोलह पूर्णांक दो बटा तीन को तो ये कैसे होगा, सोलह पूर्णांक दो बटा तीन को कैसे टूटेगा, आप एक बार में याद रख लीजिए इसको। सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस दो पचास, पचास बटा तीन, यानी कि पचास बटा तीन।
पचास बट्टा तीन हम यहाँ पे लिख दिए। अब देखिए यहाँ पे परसेंट का सिंबल है, इसके जगह पे आप क्या लिखिएगा, इसके जगह पे क्या लिखिए, एक बट्टा एक सौ लिख सकते हैं। अब बराबर में डेढ़ सौ है। अब इसको सॉल्व कीजिए बिल्कुल ईजिली, पचास दूना एक सौ, दो तिया छः, पंद्रह छः का डेढ़ सौ, तो एक्स बराबर पंद्रह छः का नब्बे होता है, तीन दूना छः, पंद्रह छः का नब्बे, यानी कि नौ सौ। ठीक है, ये रहा आपका आंसर। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं। इस क्वेश्चन में देखिए क्या ध्यान देने वाली बात है, परसेंटेज चैप्टर से आप पूरा मैथमेटिक्स का भाषा को सीखने वाले हैं। पच्चीस प्रतिशत बराबर है किसके, देखिए पच्चीस प्रतिशत बराबर है किसके, कौन से ऑप्शन के बराबर है, वैसे जो आपको डार्क दिख रहा है वही आपका आंसर है। तो देखिए पच्चीस प्रतिशत बराबर है किसके, इस क्वेश्चन को इक्वेशन में कैसे बनाइएगा आपको बता रहे, आपको स्टार्टिंग में थोड़ा देर पहले आपको देखिए जो आपको आंसर नहीं आता हो, आप क्या मान लीजिए आंसर इसका एक्स है, आपको क्या मानना है आंसर किसी भी क्वेश्चन का एक्स होता है। तो 25 प्रतिशत बराबर है, तो हम मान लेते हैं क्या कि 25 प्रतिशत जो है ना वो एक्स के बराबर है। किसके बराबर है, 25 प्रतिशत एक्स के बराबर है। तो 25 प्रतिशत इस प्रतिशत जो है वो एक्स के बराबर है। अब आपको एक क्वेश्चन बन गया। इक्वेशन का मतलब होता है किसी दोनों के बीच में आपका एक बराबर का सिंबल का आ जाना। जबरदस्ती उसको मत लाइएगा, जहाँ पे जरूरत हो वहीं पर ला सकते हैं। पच्चीस प्रतिशत जो है एक्स के बराबर है। अब हम यहाँ पे परसेंट की जगह पे एक बट्टा एक सौ लिख सकते हैं, तो पच्चीस गुने एक बट्टा एक सौ आप यहाँ पे लिख दीजिए बराबर एक्स। अब क्या करना है, अब पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौका एक सौ, तो क्या हुआ एक बट्टा एक बट्टा चार बराबर एक्स। आपको आंसर जो है पॉइंट में दिया है, यानी कि पॉइंट टू फाइव यानी कि जीरो पॉइंट फाइव। अब इस बट्टा वाला चीज़ को आप दशमलव में बदल लीजिए। अब बट्टा वाला चीज़ को दशमलव में बदलना आपको जब चूँकि चैप्टर की शुरुआत है तो पहली बार आपको हम सिखा देते हैं। क्या करना है यहाँ पे देखिए एक बट्टा चार है ना, तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक में आपको चार से भाग देना है। तो पहली बार करेंगे तो भाग नहीं लगेगा, तो यहाँ पे लिखेंगे जीरो। तो चलिए अब जीरो के बाद क्या देते हैं, एक पॉइंट देते हैं और इस पॉइंट के बदले में हम यहाँ पे एक जीरो डाल देते हैं। अब ये कितना बार लगेगा, चार दूना आठ। अब क्या हुआ दो। अब चूंकि पॉइंट दे रखे हैं इसलिए हमको बार बार जीरो डाल करके लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे जीरो फिर डालें, चार पंचे बीस, अब ये कट जाएगा। तो यहाँ का आपको जो भागफल के रूप में क्या मिला रिजल्ट जीरो पॉइंट टू फाइव, तो यानी एक बट्टा चार को आप क्या लिख सकते हैं, एक्स बराबर जीरो पॉइंट टू फाइव, आपका आंसर ये। तो देखिए ठीक है, बिल्कुल सिंपल ही है। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन को अगर आपको समझ में नहीं आई तो आप हमें कमेंट कर दीजिए, हम आपको फिर से अच्छा समझाएंगे, क्योंकि आपको बिल्कुल जीरो लेवल से लेके चलना है तो हर एक चीज़ बताना मेरा फ़र्ज बनता है। तो अगर आप लोगों को बट्टा मतलब कि भिन्न को परसेंट में बदलना नहीं आता तो आप हमें कमेंट कर दीजिए, हम आपको बताएंगे बिल्कुल पर्सनली रूप से। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमको क्या कहता है, बारह पूर्णांक एक बटा दो परसेंट को यानी कि साढ़े बारह परसेंट को किस भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है। यानी कि आपको क्या बोल रहा है कि बारह बट्टा एक बट्टा बारह पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत को किस भिन्न के रूप में लिखा जाता है। वैसे ये सब के लिए आपको ट्रिक के रूप में याद करवाया जाएगा कि जब आपको किसी, किसी बट्टा वाले चीज़ को परसेंट में बदलना है तो एक सौ के साथ गुना करिए या फिर भाग करिए, इस सब तरह का आपको ट्रिक बहुत सारा देखने को मिलेगा मार्केट में। लेकिन हमारा क्या मानना है कि क्वेश्चन को ही बस इक्वेशन में कन्वर्ट कर लीजिए, आपको ना कोई ट्रिक की जरूरत पड़ेगा ना कोई फॉर्मूला की जरूरत पड़ेगा। जहाँ पे जो चीज़ का जरूरत पड़ेगा हम थ्योरी में से निकाल लेंगे उस चीज़ को। देखिए साढ़े बारह परसेंट को, साढ़े बारह परसेंट को सबसे पहले तो हमको मुँहजबानी इसको क्या करना है, कन्वर्ट करिए किसको, साढ़े बारह पूर्णांक एक बटा दो को मुँहजबानी कन्वर्ट करिए किसमें, बट्टा के रूप में। तो साढ़े बारह परसेंट कैसे लिखेंगे, बारह दूना चौबीस एक पच्चीस बट्टा दो प्रतिशत, पच्चीस बट्टा दो प्रतिशत हमको यहीं पे आपको मिल जाना चाहिए, मुँह जबानी होनी चाहिए, आपको गुना भाग कहीं नहीं करना चाहिए। बारह दूना चौबीस एक पच्चीस बट्टा दो हम यहाँ लिख दिए और प्रतिशत को भिन्न के रूप में लिखिए, इतना प्रतिशत को आप एक भिन्न के रूप में लिखिए, यानी आपको आंसर पूछा जा रहा है। मैंने आपको क्या बोला कि आंसर के रूप में आपको एक्स मान लेना है, तो हम इसका आंसर क्या माने, एक्स मान लीजिए। अब देखिए, अब पच्चीस बट्टा दो गुना इस परसेंट के सिंबल के जगह पे हम लोग क्या रखना है, एक बट्टा एक सौ रखना है। अब बराबर में एक्स, एक्स हमारा आंसर है। देखिए पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौका एक सौ। अब चूंकि क्या है भिन्न के रूप, मतलब भिन्न के रूप में लिखिए, यानी कि फ्रैक्शन के रूप में आप लिखिए, यानी बट्टा के रूप में आप इसको लिख दीजिए, बट्टा में तो है ही, दशमलव हमको बदलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो एक्स बराबर एक बट्टा चार दूना आठ, यानी एक बट्टा आठ आपका आंसर है। इसी एक बट्टा आठ को एक बट्टा आठ इस रूप में भी लिखा जाता है, तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है। ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत है आप हमें कमेंट करिए, हम आपको दोबारा से बताएंगे। अगला जो क्वेश्चन नंबर पाँच है कि यहाँ साढ़े सैंतीस प्रतिशत के बराबर कौन सी भिन्न है। जस्ट क्वेश्चन नंबर चार का जस्ट दूसरे रूप में है, मतलब कि डेटा चेंज करके सेम वही क्वेश्चन है। तो साढ़े सैंतीस परसेंट मतलब कि पचहत्तर बट्टा दो। अब परसेंट के सिंबल के जगह पे हम हमेशा यहाँ पे परसेंट का सिंबल लेके एक स्टेप हम आगे नहीं बढ़ाएंगे। क्वेश्चन को कितना भी बड़ा क्वेश्चन क्यों हो उसको हम लोग क्या करेंगे, हम लोग उसको क्या करेंगे, बस डायरेक्टली हम इसको एक इक्वेशन के रूप में ला देंगे और उस इक्वेशन के रूप में लाने के बाद हम लोग इस इक्वेशन के रूप में ला देंगे और फिर आप उसको सॉल्व कर लीजिए मान लीजिए। तो परसेंट के सिंबल के जगह पर क्या लिखेंगे, एक बट्टा एक सौ, और बराबर क्या होगी, कौन सी भिन्न है, बराबर एक्स मान लेते हैं आंसर हमारा है। तो पच्चीस से कटेगा। देखिए ये जो है पचहत्तर और एक सौ जो है पाँच से भी कटेगा और पच्चीस से भी कटेगा। अगर आपको कटाने में सुविधा होगी ज़्यादा वाली नंबर से तो आप ज़्यादा वाले पे ट्राई करिए, कम वाले पे ट्राई करिए तो एक एक स्टेप बढ़ते जाएगी, उससे क्या होगा, आपका टाइम बर्बाद होगा। तो हम यहाँ पे पाँच से भी कटा सकते हैं इसको और पच्चीस से भी कटा सकते हैं, तो ज़्यादा सुविधा होगा। पच्चीस से अगर आप कटा लीजिएगा तो हमारे ऊपर भी आपका मेहरबानी हो जाएगी, क्वेश्चन के ऊपर आपका मेहरबानी हो जाएगी, टाइम के ऊपर आपका मेहरबानी हो जाएगी। दूसरे प्रश्न के लिए आपके पास समय थोड़ा ज़्यादा बचेगा। तो देखिए हम पच्चीस से कटा देते हैं, पच्चीस तिया पचहत्तर और पच्चीस चौका एक सौ, तो तीन ऊपर में तीन और नीचे में चार दूना आठ, चार दूना आठ, तीन बट्टा आठ बराबर हो गया आपका आंसर। तो तीन बट्टा आठ ही तो आपका आंसर है, तीन बट्टा आठ यहाँ पे। चलिए ठीक है, आप लोगों को समझ में आ रही होगी क्वेश्चन को। देखिए जो स्टूडेंट कहीं पे भी उसको मैथ नहीं आता समझ में, वो हमारे क्लास में हंड्रेड परसेंट सीख के जाएगा, इस बात की फुल गारंटी है। देखिए तीन बट्टा चार को प्रतिशत के रूप में लिखिए। पहले तो क्या कहता था कि परसेंट को भिन्न के रूप में बदलिए, अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि भिन्न को प्रतिशत के रूप में बदलिए। आपको हम आपको से एक वादा किए हैं, आपको ना कोई ट्रिक याद करने देंगे ना कोई फॉर्मूला याद करने देंगे। हम क्या करेंगे, क्वेश्चन को ही इक्वेशन में कन्वर्ट करेंगे, फिर देखा जाएगा जो करना हो कर लेंगे। तीन बट्टा चार को प्रतिशत रूप में लिख दीजिए। तीन बट्टा चार को हम परसेंट रूप में लिखेंगे, जरूर लिखेंगे। तीन बट्टा चार जो है वो एक्स प्रतिशत के बराबर है। लिखिए, इक्वेशन बना दिए ना, इस क्वेश्चन को इक्वेशन बना दिए। तीन बट्टा चार जो है वो एक्स प्रतिशत के बराबर है, क्योंकि हमको आंसर एक्स है, हमारा आंसर क्या है, हमेशा एक्स होता है। तो तीन बट्टा चार बराबर एक्स प्रतिशत। अब हम इसको सॉल्व करके एक्स का वैल्यू निकाल देंगे। तीन बट्टा चार, देखिए तीन बट्टा चार बराबर एक्स प्रतिशत, तो एक्स गुना एक बट्टा एक सौ, परसेंट के सिंबल को उड़ा करके हम एक बट्टा एक सौ लिख दिए। अब देखिए अब क्या है एक क्वेश्चन, अब आपको यहाँ पे एक चीज़ समझाते हैं। जब आप लोगों को कटाते हैं ना, भाग देते हैं, जब भिन्न का भाग देते हैं तो कैसे कैसे कटता है। देखिए जैसे कि देखिए पी बट्टा क्यू है बराबर आर बट्टा एस है। अब देखिए यह एक इक्वेशन है, हम लोग को कटाना होता है यानी कि भाग देना पड़ता है। तो क्या होता है, ये देखिए ये बराबर है, सोचिए कि इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर है, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में क्या होगा, सोचिए ऐसा कि बीच में एक रोड है, क्या है, इस इससे आप अच्छा समझिएगा। देखिए बीच में जो है ना एक रोड है, बीच में क्या है, एक रोड है। यह है ऊपर वाली भाभी, यह है ऊपर वाली भाभी, यह है नीचे वाली भाभी, यह है नीचे वाली भाभी। देखिए क्या होता है, भैया लोग जब चाहे क्या होता है, जब ड्यूटी चले जाते हैं ना, तो क्या होता है कि भाभी लोग आपस में मिलकर के बात करने लगते हैं, भले वो आज के आज ही शिफ्ट क्यों ना हुए, ये मतलब मतलब क्या बोले इसको, लक्षण होता है सबका। ये है आपका बीच में रोड। अब देखिए क्या ऊपर वाली जो भाभी है वो ऊपर वाली भाभी से बात कर सकती है, और नीचे वाली भाभी जो है वो नीचे वाली भाभी से बात कर सकती है रोड को आर पार करके।
अब ये जो है, ये और ये आपस में बात नहीं कर सकती, क्योंकि नीचे का तला ऊपर का तला कैसे बात करेगा, या ऊपर का तला वाली नीचे का तले से कैसे बात करेगी। तो क्या होता है यहाँ पे कि ऊपर वाली जो है ऊपर वाली से बात कर सकती है और नीचे वाली जो है नीचे वाली से बात कर सकती है, कुछ चीज़ लेन देन भी कर सकती है। अब क्या है, चूँकि एक ही फ्लैट में रह रही है आपस में ऊपर नीचे, तो थोड़ा सीढ़ी तो आना है नीचे, या फिर बोल देंगे कि हमको चीनी घट गया ऊपर भेजिए, तो आपस में भी ये आपस में भी बात कर सकती है, ये भी आपस में बात कर सकती है। तो कैसे बात नहीं कर सकती है, ऐसे क्रॉस में बात नहीं कर सकती, क्रॉस में बात नहीं कर सकती, लेन देन नहीं हो सकता है। तो क्या होगा कि मतलब आपस में जो इसको मिलने जुलने का चार रास्ता हो गया। क्या है, ऊपर को ऊपर से, नीचे को नीचे से, और एक ही साइड में यानी कि एक ही बिल्डिंग में आपस में ऊपर नीचे, आपस में ऊपर नीचे, मतलब कि लेन देन होगा, बातचीत होगी, यानी कि कटेगा, यानी कि भाग। तो ये रहा। अब देखिए कटाने का क्या नियम होता है, P बट्टा Q जो है बराबर R बट्टा S। ये जो है गुना करने का क्या नियम होता है, गुना जो है आपस में नहीं होगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, यानी कि इसको इससे झगड़ा करवा दीजिए, इसको इससे झगड़ा करवा दीजिए। रोड के आर पार में नीचे वाली को ऊपर वाली झगड़ा हो जाएगा और ऊपर वाली को नीचे वाली झगड़ा होगा, क्योंकि ये दोनों तो आपस में दोस्ते हैं इसलिए। तो चलिए आई होप कि आपको ये दोनों चीज़ समझ में आई हुई। वही बात हम यहाँ पे कर लेंगे। ये देखिए है नीचे वाली, ये भी है नीचे वाली, आपस में इसको कटवा देते हैं। चार से कितना बार में कटेगा, पच्चीस बार में। अब देखिए अब कोई नहीं कट रहा है, तो नीचे वाली को ऊपर वाली से झगड़ा करवा देते हैं रोड के आर पार में। तो x बराबर पच्चीस तिया पचहत्तर, हम क्या माने थे, हमारा आंसर क्या होगा, पचहत्तर प्रतिशत होगा। तो आपका ये आंसर है पचहत्तर प्रतिशत। तो देखिए क्वेश्चन चाहे कितना भी छोटा क्यों ना हो, कितना ही बड़ा क्यों ना हो, हम उसको आंसर ग्रुप में लेके ही आ जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है, भिन्न, ये क्या है भाई, तीन बट्टा आठ, तीन बट्टा आठ कितने प्रतिशत दर बता रही है, तीन बट्टा आठ, तीन बट्टा आठ कितने प्रतिशत दर बता रही है, यानी कि ये यह भी भिन्न को हमको बदलना प्रतिशत में। तीन बट्टा आठ जो है वो कितना प्रतिशत बराबर है, तो हम माने तीन बट्टा आठ जो है वो है एक्स प्रतिशत के बराबर है। तो अब इसको कटाइए तो कटेगा ये आपस में चार से, चार दूना आठ, पच्चीस चौका एक सौ। अब देखिए अब x बराबर, अब कोई नहीं कटेगा, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस तिया पचहत्तर और बट्टा में दो, इसका मतलब क्या हुआ, हमको आंसर चाहिए पूर्णांक में, तो सैंतीस दूना, तो सैंतीस पूर्णांक एक बट्टा दो।
अब देखिए क्या होता है, भिन्न को पूर्णांक में कैसे बदलते हैं। आपको लोगों को पूर्णांक को भिन्न में बदलना तो सिखा दिए थे कि ऊपर का को नीचे से गुना करके ऊपर, मतलब कि साइड वाला जो है नीचे वाला से गुना करके ऊपर वाला में जोड़ देंगे और बट्टा में जितना है उतना ही लिख देंगे। लेकिन अब आप लोगों को एक भिन्न को पूर्णांक में बदलना आप लोगों को सिखा देते हैं। देखिए जैसे कि पचहत्तर बट्टा दो है ना, यानी कि पचहत्तर में हमको दो से भाग देना है, तो पचहत्तर में हमको दो से भाग देना है, तो दो तिया छः पंद्रह, दो सतह चौदह, दो सतह चौदह। अब ये रहा, यहाँ पे एक बच जाएगा घटा करके। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, हमको पूरा पूरा नहीं करना, हमको दशमलव में ला के लेकर के नहीं आना है। अब देखिए क्या है कि सैंतीस दो और एक है, तो इसको क्या लिखेंगे, अब सैंतीस को पहले लिख देंगे, भागफल को पहले लिख देंगे और ऊपर में नीचे में जो है उसको ऊपर में लिख देंगे, और जो इसे हम भाग दिए उसको हम नीचे में लिख दिए इस तरह से, तो हमको पूर्णांक बदल गया। यानी कि भागफल को हम पहले लिखेंगे और ये जो नीचे जो, जो नीचे दिख रहा है उसको हम ऊपर लिखेंगे और जो ऊपर दिख रहा है उसको हम नीचे लिखेंगे। इस रूप में आप याद रख लीजिए, परसेंट को भिन्न में बदलना और भिन्न को सॉरी पूर्णांक को भिन्न में बदलना और भिन्न को पूर्णांक में बदलना, अगर आपने नहीं सीखा तो हमें कमेंट जरूर करिए, हम आपको दोबारा बताएंगे बिल्कुल बेसिक से, ताकि आपको नौकरी मिल जाए आसानी से। अब देखिए चौंतीस रुपये का पंद्रह प्रतिशत क्या होगा। अब यहाँ पे थोड़ा थोड़ा लैंग्वेज आ रहा है। चौंतीस रुपये का पंद्रह प्रतिशत क्या होगा। वैसे बहुत सारे लोग लगता है कि बहुत आसान क्वेश्चन बता रहे हैं। देखिए क्वेश्चन का लेवल जो है धीरे धीरे हमको बढ़ाना पड़ेगा। हमें क्या होता है कि हमारे यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट आपको हम सिखा रहे हैं, क्वेश्चन आपको नहीं सिखा रहे, आपको हम कॉन्सेप्ट सिखा रहे हैं कि कैसे क्वेश्चन आखिर बना सकते हैं, आप लोग बिल्कुल मुंहजबानी बना सकते हैं। तो अब देखिए चौंतीस रुपये का पंद्रह प्रतिशत क्या होगा। हमने आपको क्या सिखाया है, चौंतीस रुपये का मतलब गुना अब पंद्रह प्रतिशत। अब देखिए अब थोड़ा सा बच्चा वाला काम करना छोड़ दिया। हमने क्या आपको क्या सिखाया था, प्रतिशत के बदला में क्या लिखना है आपको, गुना के रूप में एक बट्टा एक सौ लिखना है। अब आप क्या करिएगा कि गुना के रूप में एक बट्टा एक सौ लिख करके फिर इसको हम गुना करेंगे तो पंद्रह बट्टा इक्कीस सौ ना आ जाएगा। तो हमको गुना के रूप में एक बट्टा एक सौ लिखना हमेशा जरूरत नहीं है। अब हम सीख गए हैं, अब थोड़ा सा होशियार हो गए तो होशियारी वाला काम कर देते हैं थोड़ा सा। अब देखिए होशियारी वाला देखिए क्या काम क्या है कि पंद्रह रुपये का पंद्रह प्रतिशत क्या, चौंतीस रुपये का पंद्रह प्रतिशत क्या होगा। प्रतिशत को बदला हम बट्टा में एक सौ लिख देते हैं, बट्टा में एक सौ। अब बराबर हम लोग आंसर क्या है, हमने आंसर है एक्स। हम आंसर को हम अपना जो है ना एक्स को ही अपना आंसर मान लिए, एक्स को ही अपनी गर्लफ्रेंड मान लिए, उसी के साथ जिएंगे, उसी के साथ मरेंगे हमेशा हर एक मैथ के क्वेश्चन में। तो वही बात आप लोग भी ध्यान रखिए, एक्स हमेशा प्रेजेंट में रहना चाहिए। वैसे एक्स प्रेजेंट में रहती नहीं है, वो जो छोड़ के चली जाती है ना उसको हम लोग एक्स बोलते हैं, लेकिन ये जो एक्स है आपका, वो जो छोड़ के जाते हैं ना वो उसको बोलते हैं ई एक्स, एक्स है।
और ये जो ये जो एक्स है ना, इसको हम हमेशा मान लेते हैं, यही हमारा जान प्यारी है। ये एक्स है हमको, हमें सब क्वेश्चन में हमको मिलेगी, यही हमको एक्स चाहिए। हम हमेशा हमको हर एक क्वेश्चन में ये लिखा हुआ चाहिए हमको। तो देखिए वो वाली एक्स नहीं है, वो तो बेवफा थी, वो चली गई, कोई बात नहीं है। हम यहाँ पे एक्स हमेशा यहाँ पे रखेंगे, इसको अच्छी तरह से रखेंगे। एक्स का वैल्यू हमको हमेशा चाहिए, इसको रुपया पैसा की जरूरत पड़ेगा ना इस एक्स को, इसको हम देंगे रुपया पैसा। यहाँ पे क्या बोल रहा है, पंद्रह पैसा क्या होगा, कितना रुपया होगा, देखिए रुपया हम देंगे इस एक्स को। देखिए हम इसको कटाएंगे आपस में तो पाँच तिया पंद्रह और पाँच से बीस पंचे एक सौ। अब ये भी कटेगा, दो से कटेगा, दो दो है बीस और सत्रह, अब नहीं कटेगा। सत्रह तिया इक्यावन बट्टा दस, इक्यावन बट्टा दस बराबर ओ गॉड, हाँ, इक्यावन बट्टा दस बराबर एक्स। अब हमको आंसर चाहिए किसमें, दशमलव में। दशमलव में क्या करते हैं, यहाँ पे देखिए बट्टा में है दस, हमको क्या करना है, यानी कि भिन्न को दशमलव में बदलना आप लोगों को सिखा दिए, नीचे वाला उसमें भाग दे दीजिए दशमलव डाल डाल के। जिस भी स्टूडेंट को नहीं आया सीख समझ में कि दशमलव का भाग कैसे होता है, कमेंट करिए, हम दोबारा से video बना देंगे। तो इसको में अगर हम दशमलव में डालेंगे, जितना जीरो, जितना जीरो रहेगा ना उतना अंक के बाद हम दशमलव डाल देंगे। तो x बराबर क्या हो जाएगी, पाँच दशमलव एक रुपया। देखिए हम इस x को दे दिए ना पाँच दशमलव एक रुपया, दे दिए ना पाँच रुपया, पाँच रुपया दस पैसा इस x को। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ जाते हैं। X को कभी आप नहीं भूलिएगा, x भूलने की चीज़ होती ही नहीं है। देखिए चार सौ पचास का तीस प्रतिशत कितना होगा, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, आप लोग बताइएगा। चार सौ पचास गुने तीस बट्टा एक सौ। अब देखिए इस तरह का जब क्वेश्चन पूछ देगा ना एग्जाम में, माइंडली बनाना पड़ेगा। वैसे भी कंप्यूटर पर टेस्ट होता है, कॉपी कलम देता है, वहाँ पे एगो पन्ना देता है, उस पन्ना पर लिखने में बनता नहीं, इसलिए टाइम बर्बाद होता है। इसलिए कोशिश करिएगा कि ज़्यादातर क्वेश्चन को मुँह जबानी उड़ा दे। तो चार सौ पचास का तीस प्रतिशत कितना होगा, तो पैंतालीस को तीन से गुना कर दीजिए ना। तो देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, दो जीरो से दो जीरो उड़ गया, पाँच तिया पंद्रह और चार तिया बारह एक तेरह, यानी कि एक सौ पैंतीस। ठीक है, आपका आंसर के रूप में अगर x को लाना चाहते हैं तो बराबर x मान लीजिए, बराबर x, हमारा आंसर जो है x है, एक सौ पैंतीस वैल्यू इसका आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीन सौ अड़तालीस का छियासठ पूर्णांक दो बट्टा तीन प्रतिशत कितना होगा, दो बट्टा तीन है ना, चलिए दो बट्टा तीन प्रतिशत कितना होगा, तीन सौ अड़तालीस का छियासठ पूर्णांक दो बट्टा तीन प्रतिशत कितना होगा, हम इसको यहाँ पर निकालते हैं। तीन सौ अड़तालीस तीन सौ अड़तालीस का छियासठ पूर्णांक दो बट्टा तीन को आप यहीं पे बट्टा में बदल लीजिए मुँह जबानी, तो छियासठ तिया छः तिया अठारह, छः तिया अठारह एक उन्नीस, एक सौ अंठानवे प्लस दो यानी दो सौ बट्टा तीन, दो सौ बट्टा तीन। अब प्रतिशत है तो गुना एक बट्टा एक सौ, अब बराबर क्या होगा, बराबर एक्स होगा। चलिए इसका आंसर निकालिए, तो इससे तो ये कट जाएगा और तीन से ये कटेगा। अब देखिए तीन से भाग लेने, जब हम लोग पढ़ाएंगे आप लोगों को सिंप्लीफिकेशन और नंबर सिस्टम, तो आप लोगों को सिखाएंगे कि भाग देना, भाग देना यानी कि विभाज्यता का नियम क्या सब होता है। वैसे तीन से भाग लगने का नियम, तीन का विभाज्यता का जो नियम होता है, योगफल तीन से विभाजित होनी चाहिए। तो आठ चार बारह तीन पंद्रह, पंद्रह में देखिए तीन से भाग लगेगा, तीन पचे पंद्रह भाग लग जाएगी। तो देखिए तो इससे तीन को कटाइए, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन छः अठारह, एक सौ सोलह आ गया। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर जो है मोबाइल नंबर, उसको भी याद रख लीजिए, छिहत्तर चौरासी जीरो छः नवासी ग्यारह सोलह, यानी कि अंतिम में एक सौ सोलह हमारे मोबाइल नंबर में भी आता है, अंतिम में यहाँ भी देख सकते एक सौ सोलह है, याद रहे हमेशा। कोई भी दिक्कत हो तो आप हमें व्हाट्सएप पे या फिर डायरेक्टली फ़ोन करके पूछ सकते हैं कोई भी सवाल। ये रही। अब देखिए अब सब तो कट गया है, अब क्या बचा है, एक सौ सोलह यहाँ पे बचा है, ओ गॉड, एक सौ सोलह यहाँ पे बचा है, दो यहाँ पे बचा है, बराबर एक्स है। तो एक्स बराबर एक सौ सोलह गुना दो यानी कि दो सौ बत्तीस आपका आंसर।